हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज एक छोटी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि केबल सेक्टर में काम करती है, वायर सेक्टर में काम करती है। तो इस कंपनी को मैं क्यों लेकर आया हूँ, क्योंकि इसे अगर आप लॉन्ग टाइम तक रखते हैं तो ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न बना के देने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Ultracab Ltd के बारे में, जो कि वायर और केबल से संबंधित कंपनी है। सबसे पहले देखेंगे इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, फिर समझेंगे इस कंपनी के बारे में ये कौन-कौन सा काम करती है। पहले इसके काम को ही देख लेते हैं। चलिए देखते हैं कि एक कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है उनका यूज कहाँ कहाँ पे होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो प्रोडक्ट बनाती है प्लस इसका यूज भी साथ में दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाउस वायर यह कंपनी बनाती है, फ्लैट केबल बनाती है, इंडस्ट्रियल केबल बनाती है, एरियल ब्रंचेज केबल्स बनाती है, साथ में सोलर केबल भी यह कंपनी तैयार करती है और एलिवेटर केबल भी बनाती है। इसी के साथ इंस्ट्रूमेंटेशन केबल और टेली कम्युनिकेशन केबल और यूएल और सीयूएल अप्रूव्ड केबल भी बनाती है, ऑटो केबल भी बनाती है और वेल्डिंग केबल के साथ साथ वाइंडिंग वायर भी यह कंपनी तैयार करती है और बनाती है। दोस्तों, जो जो चीज़ मैंने बताया है इनका प्रोडक्ट रेंज आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाउस वायर जो होता है वो हाउस में प्रयोग किया जाता है। जो फ्लैट केबल है वो इस तरह के एरिया में प्रयोग किया जाता है। इंडस्ट्रियल केबल के बारे में ये चित्र सहित सभी चीज़ें बताने की कोशिश कर रहे हैं। एरियल ब्रंचेज बंच्ड केबल क्या होता है दोस्तों, जो हाई पावर ट्रांसमिशन जो होता है विद्युत लाइन वाला, उसमें प्रयोग किया जाता है। और एलिवेटर केबल, जो आपने एलिवेटर चलते हुए देखा होगा, दोस्तों आपने लिफ्ट तो देखा ही होगा, अगर एलिवेटर समझ में नहीं आ रहा है तो लिफ्ट में इनका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन इंस्ट्रूमेंटेशन केबल के साथ साथ ये सभी चीज़ें दी हुई है। तो आपने देख लिया इनके प्रोडक्ट क्या-क्या हैं। यहाँ पे देखिए, अगर हम डोमेस्टिक केबल के बारे में बात कर लें तो यहाँ पे ढेर सारी चीज़ें आ जाती हैं। इसके बारे में आप यहाँ पे देख सकते हो, braided cable, X L P power cable, P V C cable, इस तरह के इनके कई सारे केबल्स हैं। और इंटरनेशनल केबल में ऑटो केबल, इंटर, इंडस्ट्रियल केबल और वेल्डिंग केबल के साथ साथ इलेक्ट्रिक पावर केबल भी मौजूद हैं। ये स्पेशल केबल भी तैयार करते हैं, जैसे कि सुपर फ्लैट केबल और उसके बाद ultra triple protected house wire और एलिवेटर केबल, सोलर केबल के साथ साथ कंट्रोल केबल के बाद A X L P E सब समरसेबल केबल भी तैयार करते हैं। दोस्तों सुपर फ्लैट केबल के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। दोस्तों अगर सुपर फ्लैट सम यहाँ पे समरसेबल केबल दे दिया है, कहाँ गया, एक बार मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन फ्लैट केबल, इसका जो प्रयोग किया जाता है वो कहाँ पे किया जाता है, तो आप देखिए irrigation pump, drinking water supply pump, offshore drilling rigs और यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्राइटिंग इक्विपमेंट, सीवेज के साथ साथ ट्रीटमेंट प्लांट और सी वाटर हैंडलिंग इक्विपमेंट में इनका प्रयोग किया जा सकता, किया जाता है और किया जा सकता है। दोस्तों ये तो हो गई इस कंपनी के प्रोडक्ट के बारे में बातचीत। अब हम आपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से मिलाते हैं कि वो कौन से लोग हैं जो इस कंपनी को चला रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए कि मिस्टर नितेश वघासिया साहब हैं, ये इस कंपनी के चेयरमैन हैं और साथ में इस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं। उसी के साथ पंकज सिंगाला हैं, ये होल टाइम डायरेक्टर हैं इस कंपनी के, और उसी के साथ मिस्टर आरती सिंगाला हैं, ये नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इस कंपनी की। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं मिस्टर बिपिन चंद्र संगानी और मिस्टर कंजी भाई पटेल जो है कि इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं, और मिस्टर प्रशांत सेवंत ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं। दोस्तों और एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो कंपनी है ये गुजरात में सिचुएटेड है और इनका जो प्लांट है वो भी गुजरात में ही सिचुएटेड है। तो ये गुजरात से अपने बिजनेस को ड्राइव करते हैं। दोस्तों इस कंपनी को कई सारे अवार्ड भी मिलने मिले हुए हैं, जैसे कि India most trusted company award 2017, national productivity and innovation award भी इस कंपनी को मिल चुका है 2015 में, excellence award in manufacturing sector इस ये भी मिल चुका है, और BSE award on top seven performance performers of SME platform, तो ये भी अवार्ड इस कंपनी को मिल चुका है। साथ में राष्ट्रीय उद्योग रत्न अवार्ड भी इसको मिला हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि यह कंपनी पहले एसएमई में थी, अभी फ़िलहाल में आप इसे मेन बोर्ड पे ख़रीद सकते हो। अब हम देखते हैं इस कंपनी के बारे में कुछ चीज़ें, बेसिक जानकारियाँ जो कि आपको होनी चाहिए। जैसे कि इसका मार्केट कैप 181 करोड़ का है, यानी ये काफ़ी छोटी कंपनी है और इसके आगे बढ़ने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई है। दोस्तों आपके वैल्यूएशन में आती है, आप इसे खरीद सकते हो। अंडर ट्वेंटी में अट्ठारह रुपये नब्बे पैसे का शेयर है, तैंतीस रुपये का हाई है और ग्यारह रुपये का लो है। ये बावन वीक का हाई और लो होता है। स्टॉक का पी थर्टी है, यानी बहुत ज़्यादा ऊपर पी नहीं है, खरीदने लायक है। जो भी वायर और केबल की कंपनियां हैं उनके पी से आप अगर तुलना करें, अगर आर आर केबल का देख लें तो उसका एट्टी के ऊपर पी है, तो ये तो अभी काफ़ी सस्ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडस्ट्री का पी थर्टी वन है।
अगर हम आर ओ सी और आर ओ ई की बात कर लें तो इसके हिसाब से भी यह स्टॉक अच्छा दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि डेट टू इक्विटी 1.11 है, तो इस हिसाब से आर ओ ई और आर ओ सी ठीक है। बुक वैल्यू की बात कर ले तो अट्ठारह रुपये है, यानी बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू बारह रुपये सत्तर पैसे है। दोस्तों फेस वैल्यू दो है इस कंपनी का, दो रुपये है और कोई भी प्लेज नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हो। दोस्तों प्रमोटर होल्डिंग में थोड़ा सा चेंज देखने को मिल रहा है, माइनस दो दशमलव चार तीन परसेंट, यानी इतने से इन्होंने प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को डिक्रीज किया है। दोस्तों अल्ट्रा कैब के बारे में यहाँ पे आप कुछ इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। एक्सपोर्ट करती है इलेक्ट्रिक वायर और केबल को। यहाँ पे बस इतनी इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीनर पे देखने को मिल जाएगी, लेकिन और कुछ भी मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कंपनी क्या-क्या प्रोडक्ट बनाती है। डोमेस्टिक केबल में इनके प्रोडक्ट प्रोफाइल आप देख सकते हैं। डोमेस्टिक केबल, इंटरनेशनल केबल के साथ स्पेशल केबल और U U L C U L approved cable और समरसेबल वाइंडिंग वायर भी ये कंपनी बनाती है। प्रोडक्ट एप्लीकेशन आप देख सकते हो, इनके प्रोडक्ट का कहाँ कहाँ प्रयोग किया जाता है, तो पावर एंड कंट्रोल केबल के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। साथ में इंडस्ट्रियल फ्लेक्सिबल्स और बिल्डिंग वायर के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। फ्लैट केबल के रूप में फॉर एग्रीकल्चर पर्पज के लिए प्रयोग किया जाता है। फ्लैट मतलब आप ये बिल्डिंग वाला फ्लैट मत समझ लेना, एक एग्रीकल्चर के लिए है। एरियल बंच्ड केबल भी ये बनाते हैं, जिनका कि प्रयोग स्ट्रीट लाइट में किया जाता है। आप इसको पढ़ सकते हो ध्यान से। अगर हम एक्सपोर्ट कंट्री की बात कर लें कि कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट करते हैं, तो ये यूके, यूएई, अफ्रीका और सिंगापुर में ये एक्सपोर्ट करते हैं। और इनके जो क्लाइंट हैं उनको आप देखिए, Adani, ABG shipyard, ABB limited, Alstom, TD India limited के साथ साथ हिंदुस्तान जिंक, वोल्टास और टाटा पावर भी है। और उसी के साथ हम बात कर लें तो Maharashtra state electricity distribution company भी इस कंपनी की क्लाइंट हैं, यानी इनसे सामान वगैरह लेते हैं जो केबल वगैरह हैं। अगर हम रेवेन्यू ब्रेकअप की बात कर लें तो आप देखेंगे कि एक्सपोर्ट के माध्यम से सिक्स परसेंट का रेवेन्यू जनरेट होता है, लोकल सेल्स से फोर्टी नाइन परसेंट का और इंटर स्टेट सेल्स से फोर्टी फोर परसेंट का रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर पाती है। मर्चेंट एक्सपोर्ट से एक परसेंट का। अगर हम ऑर्डर बुक की बात कर लें, जनवरी दस जनवरी 2023 तक कंपनी के पास जो ऑर्डर बुक था टाटा पावर का था बाईस सौ अट्ठासी लाख का ऑर्डर था इस कंपनी के पास। बाईस सौ अट्ठासी मतलब कितना करोड़ हो गया, आप मुझे कमेंट सेक्शन करके कमेंट करके ज़रूर बताना। और भी बहुत सारे न्यूज है उसको मैं देखता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि Ultracab India limited receives approval from Engineers India limited. इसमें कई कंपनियां रेस में थी, लेकिन अप्रूवल मिला है इस कंपनी को, Ultracab India Ltd को। तो ये किसके लिए काफ़ी अच्छी न्यूज हो जाती है। अब हम इसके फाइनेंशियल को एक बार चेक करेंगे, फिर उसके बाद और चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सितंबर 20 में जो सेल्स थी कंपनी की 17 करोड़ थी, अभी फ़िलहाल में कंपनी की जो सेल्स है 31 करोड़ है, यानी ऑलरेडी कंपनी ने सेल बढ़ा रखा है। और जो नेट प्रॉफिट है point six four six C R से बढ़ के जो नेट प्रॉफिट है one point five three C R हो गया है। बीच बीच में कुछ गिरावट भी देखने को मिल रही है, ये हालांकि क्वार्टरली रिजल्ट है। और जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है आप देख सकते हैं पहले 12% था, फिर 10%, 11%, 10%, 13% और फिर उसके बाद 9%, 10% के करीब दिखाई पड़ रहा है। दोस्तों अब हम चलते हैं इसके जो एनुअल इसका पीएनएल होता है उस पर चलते हैं, उसको ट्रैक करेंगे ज़रूर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का जो पीएनएल है, सेल्स 23 करोड़ की थी मार्च 12 में, अभी फ़िलहाल में जो सेल्स है 107 करोड़ का है। और जो नेट प्रॉफिट की अगर हम बात कर लें तो नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं कि मार्च 17 तक जीरो ही देख, देखिए जीरो ही था। उसके बाद कंपनी ने 1 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया मार्च 20 तक, और उसके बाद कंपनी ने 2 करोड़, 3 करोड़, फिर 6 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है। अगर हम बात कर लें इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी ठीक ठाक दर्ज करवा रही है 10-11%। अगर हम इसके पीयर में देख लें तो आप यहाँ पे पीयर पे नज़र डालना, Polycab, K E I, R R cable, ये सभी कंपनियां हैं। अभी आर आर केबल का अगर आप पी देखिए तो 100 हो गया है, पॉलीकैब का 49, के ई आई का 47, जबकि इसका पी 30 दिखाई पड़ रहा है। अब चलते हैं कंपनी के बैलेंस शीट के ऊपर। आप देखिए कि कंपनी का रिजर्व कितना है, तो कंपनी के पास पहले जो 2 करोड़ का रिजर्व था, अब 15 करोड़ का है। और जो बोरोइंग है कंपनी के पास 38 करोड़ की है। इस बार भी कंपनी ने 3 करोड़ से अपने बोरोइंग को बढ़ाया है। अगर हम फिक्स्ड एसेट की बात कर लें तो सिर्फ और सिर्फ 7 करोड़ का है और कोई भी सी डब्ल्यू I P company नहीं कर रही है। उसके साथ हम अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो आप पाएंगे कि जो प्रमोटर हैं उनके पास कितने परसेंट की होल्डिंग दिखाई पड़ रही है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देखना कि 63% की होल्डिंग थी दिसंबर 20 में, अभी फ़िलहाल में 59% की होल्डिंग है। यहीं पे इन्होंने अपनी होल्डिंग को तीन टू पॉइंट कुछ से कम किया है। अगर हम पब्लिक के पास देख लें तो अभी फ़िलहाल में 40% की होल्डिंग दिखाई पड़ रही है। कुछ एच एन आई भी हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, और अधिकतम लोग अब यहाँ पे निकल चुके हैं। ये सभी लोग पहले कंपनी को होल्ड कर रहे होंगे जब ये एस एम ई में रही होगी, अभी फ़िलहाल में ये लोग इसको होल्ड नहीं कर रहे हैं। तो अगर हम पी एन एल के हिसाब से अगर देखें, यहाँ पे आप देखिए जो कंपनी सेल्स कर पा रही है पाँच वर्षों की सेल्स को देखते हैं, सत्रह परसेंट की सेल्स कर पा रही है, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ जब ज़बरदस्त है, इक्यावन परसेंट का है, लेकिन कंपनी ने तेईस परसेंट के हिसाब से रिटर्न दिया है। इसे फिफ्टी परसेंट का होना चाहिए दोस्तों, और आने वाले समय में ये होगा भी, लेकिन आपको होल्ड करना पड़ेगा। एक छोटी कंपनी है और आपको पेशेंस के साथ होल्ड करना पड़ेगा। अगर एक आप अच्छी कंपनी में हैं तो आप उस उसको पकड़ के बैठिए, टाइट बैठिए अगर आपको विश्वास है तो। और न्यूज से आपको प्रभावित नहीं होना है कि कंपनी।